इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं mobikwik xtra investment का। जी हाँ, जो कि आपको 12% तक का रिटर्न ऑफर करता है। तो गाइस ये पी टू पी लैंडिंग के थ्रू आपको ऑफर करता है। तो पी टू पी लैंडिंग क्या होती है, प्लस आपके लिए ये सेफ है नहीं है, इसका यहाँ पे लीगल पार्टनर कौन है, क्या इसके प्रो है, क्या इसके कौन से, प्लस इसका जो भी पार्टनर है उसका लोन का पोर्टफोलियो का साइज कितना है, उसकी परफॉर्मेंस क्या है, उसके अंदर कितने लोग अभी तक डिफॉल्ट मार चुके हैं, एनपी का रेशियो क्या है, ये सारी चीज़ जानने को मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर। गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि mobikwik xtra आखिर है क्या। तो देखिए ये एक ऐसा फीचर है जो आपको 12% का इंटरेस्ट रेट यहाँ पे ऑफर करता है पी टू पी लैंडिंग के थ्रू। इनका जो बेसिकली यहाँ पे पी टू पी लैंडिंग का जो पार्टनर है वो है लैंडबॉक्स। यहाँ पे कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं होता, आप कभी भी विड्रॉल कर सकते हैं, कोई भी ज्वाइनिंग फीस या कोई भी एग्जिट फीस आपसे चार्ज नहीं की जा रही है। इनके स्टैटिक्स के अकॉर्डिंग अगर आप ऊपर जाकर इनकी स्क्रीन के सामने देखते तो अभी तक 1074 करोड़ से भी ज़्यादा जो पैसा जो है इनके प्लेटफॉर्म के थ्रू यहाँ पे इन्वेस्ट हो चुका है और 100% जो इन्वेस्टर है वो 12% का रिटर्न यहाँ पे कमा चुके हैं। अब चलेगा इस पहले शॉर्ट के अंदर समझ लेते हैं कि पी टू पी जो लैंडिंग होती है वो काम कैसे करती है। तो मान लीजिए बीच में एक पी टू पी प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे कुछ लैंडर्स है, यहाँ पे कुछ बोरोवर्स है। लैंडर्स का मतलब इन्वेस्टर हो गया जो पैसा लगाना चाहते हैं। तो गाइस ये वैसे ही काम करता है जैसे हमारे पुराने ज़माने में जब ब्याज के ऊपर लोग पैसा चढ़ाया करते थे और आजकल भी लोग जो ब्याज के ऊपर पैसा चढ़ाया करते हैं। तो गाइस यहाँ पे क्या होता है, जिनको भी पैसों की रिक्वायरमेंट होती है और जो भी इन्वेस्टर पैसा डालते हैं उनसे पैसा कलेक्ट करके सिंपली बोरोवर्स को यहाँ पे दिया जाता है। मान लीजिए बोरोवर्स को हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिया जाएगा, फिर उनसे ईएमआई के रूप में जो भी इनको यहाँ पे पैसा मिलेगा पी टू पी वालों को, उसमें से अपना कट रख रख के आगे जो पैसा है वो इन्वेस्टर को फॉरवर्ड कर दिया जाता है। तो गाइस ऐसा ही एक प्लेटफॉर्म है लैंडबॉक्स करके। अब गाइस जो प्लेटफॉर्म है लैंडबॉक्स डॉट इन करके, ये एक आरबीआई बेसिकली प्लेटफॉर्म है। तो देखिए इंडिया में अगर किसी को भी पी टू पी लैंडिंग का बिजनेस करना है तो उसको आरबीआई से लाइसेंस लेना पड़ता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी पी टू पी जो प्लेटफॉर्म है आपको गारंटी दे कि भाई इतना परसेंट हम आपको रिटर्न कमा के ही देंगे। इन चीजों को समझने के लिए हम लोग सिंपली क्या करने वाले, mobikwik ने अपने एफएक्यूज की यहाँ पे कुछ लिस्ट दे रखी है, उसको हम लोग ध्यान से पढ़ने वाले हैं। सो देखिए गाइस पहला पॉइंट इन लोगों ने ये लिखा हुआ है कि आपका जो भी पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट होगा लैंडबॉक्स के थ्रू वो बेसिकली मल्टीपल इन्वेस्टर के अंदर बांटा जाएगा, जो बिल्कुल यहाँ पे सच है। क्योंकि यहाँ पे अगर आपका रिस्क कम करना है, फॉर एन एग्जांपल अगर आप पांच हजार रुपये इन्वेस्ट करते हो तो पांच हजार रुपये आपका जो पैसा होगा वो केवल एक ही बोरोवर को नहीं दिया जाएगा, आपका फाइव थाउजेंड रुपीज जो है मल्टीपल बोरोवर्स के अंदर बटेगा। मान लीजिए सौ सौ रुपये करके बहुत सारे बोरोवर को बांटा गया है। इससे क्या होगा, अगर कोई भी एक दो बोरोवर्स यहाँ पे डिफॉल्ट भी मारते हैं तो आपके पूरी कैपिटल यहाँ पे नहीं डूबेगी, कुछ ही कैपिटल यहाँ पे डिफॉल्ट होने के चांसेस होंगे। साथ में गाइस इन्होंने यहाँ पे साफ बता रखा है कि रिस्क क्या है पी टू पी इन्वेस्टमेंट के अंदर। तो रिस्क वही होता है, सबसे बड़ा जो मेजर रिस्क होता है वो होता है डिफॉल्ट करने का। Let suppose guys कल को मान लीजिए कोई भी जो बोरोवर्स होता है वो अगर डिफॉल्ट करता है तो इन्होंने यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि in case of the default we usually legal complement collection agency to follow up and collect the miss payment on your behalf. तो गाइस ये केवल ट्राई कर सकती है कि जो भी यहाँ पे डिफॉल्ट मार रहा है उससे जो भी लीगल प्रोसीजर होगा उसके थ्रू यहाँ पे जो है डिफॉल्ट होने के बाद में उससे फॉलोअप लिया जाएगा, उससे रिकवरी की प्रोसीडिंग की जाएगी। लेकिन उसके बावजूद भी अगर रिकवरी वगैरह नहीं होती है तो यहाँ पे लैंड बॉक्स भी कोई पैसा नहीं कमाता है और यहाँ पे mobikwik भी यहाँ पे कोई भी अर्न नहीं करता। तो गाइस क्या ये कहना सही होगा कि पी टू पी लैंडिंग के अंदर डिफॉल्ट होते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल डिफॉल्ट होते हैं। मैं आपको सिंपली लैंड बॉक्स की जो है परफॉर्मेंस की शीट बताना चाहूंगा, आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं। मार्केट के अंदर ये 2015 से यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो 2023 के अंदर आप देख सकते हैं क्वार्टर यहाँ पे वन के अंदर 2023 के अंदर इन्होंने 13% का रिटर्न कमाया है। क्वार्टर फोर के अंदर इन्होंने 11.55% का रिटर्न कमाया है। अब गाइस बात करते हैं कि डिफॉल्ट कितने होते हैं। तो डिफॉल्ट होने के लिए इन्होंने अपने जितने भी बोरोवर्स थे उनको यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के अंदर यहाँ पे अलोकेट कर रखा है। तो आप गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने यहाँ पे देख सकते हैं, जिसकी कैटेगरी वेरी लो है, जिसके अंदर इनका सबसे ज़्यादा पैसा लगा हुआ है, वहाँ पे डिफॉल्ट होने के चांसेस कम है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है जो हाई क्रेडिट रेटिंग पीपल होंगे उन्हीं को आपका पैसा यहाँ पे बोरोइंग के रूप में दिया जाता है। गाइस जो रिस्क कैटेगरी यहाँ पे लो है उसमें जो पोर्टफोलियो का स्प्लिट है इनका वो 38% है और उसके अंदर जो डिफॉल्ट होने के चांसेस अभी तक इनके जो हो चुके हैं मार्च तक जो यहाँ पे रिपोर्ट बताई जा रही है वो पॉइंट फोर वन परसेंट बताई जा रही है। मॉडरेट के अंदर पॉइंट सेवेंटी एट परसेंट है जो कि सबसे ज़्यादा है, हाई के अंदर पॉइंट फोर्टीन परसेंट है और वेरी हाई के अंदर पॉइंट ट्वेंटी सिक्स परसेंट है। अब गाइस अगर मैं यहाँ पे मैं सिंपली लैंड बॉक्स की बात करूँ तो लैंड बॉक्स के अंदर जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो इनके कुछ तीन से चार टाइप के प्लान्स होते हैं। जैसे इनका एक तीन महीने का प्लान है, एक छह महीने का, एक बारह महीने का, एक चौबीस महीने का है। सभी के ऊपर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग मिलेगा, लेकिन इसके अंदर एक लॉक इन पीरियड रहता है। लेकिन गाइस वहीं पे mobikwik आपको ये ऑफर करता है कि कभी भी आप अपना इन्वेस्टमेंट यहाँ पे विड्रॉल कर सकते हैं, आपके ऊपर कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं है। प्लस गाइस आपका जो पैसा है वो किस पोर्टफोलियो के अंदर इन्वेस्ट किया जा रहा है, यानी वेरी लो के अंदर किया जा रहा है, लो के अंदर किया जा रहा है या हाई रिस्क के ऊपर किया जा रहा है, इसका यहाँ पे आपको कुछ भी पता नहीं लगने वाला है। तो देखिए गाइस यहाँ पे हम लोग ये लाइन पढ़ लेते हैं कि यहाँ पे 12% क्या रिटर्न अश्योर्ड है, तो इन्होंने यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कोई भी गारंटी नहीं है 12% की, लेकिन लैंड बॉक्स की जो रिस्क एनालिसिस है उसके अकॉर्डिंग डिफॉल्ट होने के पश्चात भी यहाँ पे जो क्रेडिट वर्ती है बोरोवर्स की उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे 12% की रिटर्न यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। साथ में गाइस mobikwik xtra आपको दो टाइप के यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन प्रोवाइड करता है। एक तो विदाउट फ्लेक्सी इन्वेस्टमेंट करता है जिसमें आप कभी भी पैसा विड्रॉल कर सकते हो without any kind of the withdrawal fee, और एक फिक्स टेन्योर के साथ में आपको ऑफर करता है जिसमें आपको 12.99% यानी ऑलमोस्ट 13% का रिटर्न यहाँ पे आपको ऑफर करता है, जिसके अंदर वही तीन महीने का, छह महीने का, नौ महीने का और बारह महीने का लॉक इन पीरियड रहता है। गाइस बात करते हैं कि इन्वेस्टमेंट का क्या प्रोसेस है। तो देखिए जब आप mobikwik ऐप को डाउनलोड करते हैं तो सबसे पहले आपको केवाईसी कंप्लीट करनी पड़ती है आधार और पैन की। उसके बाद में गाइस आप जब एक्स्ट्रा के ऊपर क्लिक करेंगे तो कितना भी अमाउंट यहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं जो डेली बेसिस पे यहाँ पे क्रेडिट होता रहता है। क्रेडिट का गाइस ये मतलब है कि वो पैसा आपका री इन्वेस्ट नहीं होगा, यानी आपकी जो अर्निंग्स है वो डेली बेसिस पे यहाँ पे जो है आपके इन्वेस्टमेंट प्लान के अंदर विड्रॉल होती रहेगी। अब गाइस अगर मैं बात करूं कि इसके अंदर इन्वेस्टमेंट की साइज क्या रहेगी तो मिनिमम यहाँ पे आपको हजार रुपए और मैक्सिमम केवल आप दस लाख रुपए तक यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। दस लाख के बियॉन्ड करना है तो आपको नेटवर्थ का सर्टिफिकेट वगैरह चाहिए होता है, लेकिन इतना अमाउंट डेफिनेटली बहुत ही ज्यादा होता है। अब गाइस बात करते हैं प्रो और कॉन्स की। तो देखिए गाइस प्रो आपको यहाँ पे ये मिलता है, अगर आप लैंड बॉक्स के थ्रू डायरेक्टली यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको वन परसेंट प्लस जीएसटी एज ए कन्वेंस फीस वगैरह देनी पड़ती है जो भी आप इन्वेस्टमेंट फंड्स करेंगे, जबकि वहीं पे mobikwik ऐसी कोई भी फीस वगैरह चार्ज नहीं करता है। अब गाइस बात करते हैं कॉन्स की, क्या यहाँ पे पी टू पी लैंडिंग के अंदर रिस्क है? तो डेफिनेटली यहाँ पे रिस्क हो सकता है। और ट्विटर के ऊपर मैं आपको कुछ ट्वीट्स बता देता हूँ जहाँ पे लोगों ने जो है mobikwik xtra से विड्रॉल करने की कोशिश की है, अर्ली विड्रॉल करने की कोशिश की है और विड्रॉल रिक्वेस्ट उनकी प्रोसेस भी हो चुकी है, लेकिन अभी तक उनको पैसा नहीं मिला है। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे आप ट्वीट देख सकते हैं, ये एक रिसेंटली जो है बेसिकली ट्वीट किया गया है बाईस अप्रैल का। इन्होंने यहाँ पे इक्कीस मार्च को जो है mobikwik xtra से जो है तीन हज़ार रुपये की रिक्वेस्ट डाली थी, लेकिन अभी तक इनको पैसा नहीं मिला है। दूसरा ट्वीट गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सुसाइड की धमकियां दी जा रही है। थर्टी नाइन थाउजेंड की इन्होंने बीस मार्च को यहाँ पे रिक्वेस्ट डाली थी, लेकिन अभी तक उनको पैसा नहीं मिला है। तीसरा गाइस यहाँ पे ट्वीट देख सकते हैं गोविंद विश्नोई का, इन्होंने भी थर्टी नाइन थाउजेंड की रिक्वेस्ट डाली हुई है मार्च के अंदर और अभी तक इनको पैसा नहीं मिला है। इसका मतलब ये नहीं है कि लोग पैसा इन्वेस्ट नहीं कर रहे, यहाँ पे आप देख सकते हैं लोग पाँच पाँच लाख रुपए तक यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लेकिन कई ट्वीट्स आपको ऐसे भी मिल जाएंगे जहाँ पे जिन्होंने अर्लियर विड्रॉल रिक्वेस्ट डाली हुई है लेकिन अभी तक उनके बैंक अकाउंट के अंदर पैसा नहीं मिला है। इसको सर्च करने के लिए सिंपली आप mobikwik xtra withdrawal करके ट्विटर के ऊपर सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी कंप्लेंट्स और ट्वीट्स यहाँ पे मिल जाने वाले हैं। अब गाइस बात करते हैं कि ऐसा क्यों होता है, क्यों यहाँ पे mobikwik जो है आपकी जो विड्रॉल रिक्वेस्ट को यहाँ पे जल्दी जल्दी जो है बेसिकली प्रोसेस नहीं कर पाता। तो देखिए गाइस इसके रिगार्डिंग इन्होंने यहाँ पे कोई भी क्लैरिटी नहीं दे रखी है, लेकिन अगर आप और अदर सिमिलर ऐप्स देखेंगे जैसे क्रेडिट का मिंट देखेंगे या फिर भारत पे का ट्वेल्व परसेंट क्लब भी देखेंगे तो उन्होंने वहां पे साफ लिखा हुआ है कि अगर आप कोई भी यहाँ पे अर्लियर विड्रॉल करते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली बात है आपका जो पैसा है वो बोरो को दिया जा चुका है एज ए लोन, तो जब तक वो लॉक इन के अंदर रहेगा तो अगर आप यहाँ पे अर्लियर विड्रॉल मानना चाहते हैं तो आपका जो लोन होता है वो सेकेंडरी मार्केट के थ्रू यहाँ पे जो है किसी और को सेल करने की कोशिश की जाती है। तो गाइस उसके अंदर यहाँ पे डिले भी हैपन हो सकता है और लेट सपोज अगर यहाँ पे डिफॉल्टर मारता है, कोई भी बोरोवर्स डिफॉल्टर मारता है, तो उस केस में भी आपका जो विड्रॉल है उसके अंदर यहाँ पे लेट होने के डेफिनेटली चांसेस है। ऐसे एक सिंपल लाइन के अंदर अगर मैं आपको कंक्लूजन देना चाहूँ तो पी टू पी लैंडिंग के अंदर आपको बहुत ज़्यादा पैसा निवेश नहीं करना चाहिए, आपको वही पैसा निवेश करना चाहिए जिसके ऊपर आप यहाँ पे हाई रिस्क ले सकते हैं। और ऑब्वियसली बात है अगर आपका पोर्टफोलियो यहाँ पे काफ़ी अच्छा बन चुका है, आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं, स्टॉक मार्केट में लगा चुके हैं, इसके अलावा जितने भी अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट है, बॉन्ड्स वगैरह उसके अंदर आप इन्वेस्ट कर चुके हैं, उसके बावजूद भी अगर आप थोड़ा बहुत रिस्क लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप पी टू पी लैंडिंग के साथ जा सकते हैं। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों की कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.